दोस्तों suzlon energy की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। suzlon energy की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी एएसएम लिस्ट, उससे उसको बाहर कर दिया गया। इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से ग्रीन एनर्जी सेक्टर को लेकर बहुत बड़ा फैसला किया गया है। काफ़ी भारी भरकम निवेश आने वाले समय में आने वाला है। और suzlon energy जिसकी इस समय ऑर्डर बुक फाइव गीगावाट तक पहुंच चुकी है, इंडिया की रिन्यूएबल सेक्टर की ये पहली कंपनी है जिसके पास इतनी बड़ी ऑर्डर बुक है और सरकारी टेंडर मिलने शुरू हो चुके हैं। ऐसे में जिस समय बाजार पूरे ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुका है, क्या सुजलॉन में ये खरीदारी का सही मौका है? क्या सुजलॉन आने वाले समय में अपनी पुरानी हाई यानी 400 के टारगेट को फिर से टच कर सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके फंडामेंटल को एक बार चेक करेंगे, क्या है मजबूती इसके अंदर उसको जानेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बी एस ई सेंसेक्स की आज बात कर ले तो बाज़ार ने आज एक नया इतिहास रच दिया है। 84,544 के स्तर पे क्लोजिंग, 1300 पॉइंट की भारी भरकम तेजी यानी 1.63% दौड़ा बी एस ई सेंसेक्स और कई रिकॉर्ड तोड़ तेजी के बाद आप देख सकते हो कि जो बाज़ार में थोड़ा सा जो डाउनफॉल था वो सारा खत्म हुआ और अब बाज़ार एक लाख की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आज एक नया इतिहास रच दिया बाज़ार ने। तो जिस तरह से तेजी का वातावरण बन रहा है, ये क्लियरली अब सिग्नल है कि बाजार में बड़ी मंदी की आशंका इस समय दिखाई नहीं दे रही है। इसके पीछे रिटेल इन्वेस्टर जो कोविड काल के बाद ही यहाँ पे बाजार में सक्रिय हो चुके हैं और इस वजह से एफआई ने कोशिश बहुत की बाजार को गिराने की, वो गिरा नहीं पाए और अंत में थक हार के वो भी यहाँ पे लौट के आए, जिससे बाजार इस समय लगातार देखे तो रॉकेट की गति से उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब suzlon energy की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत आज बहुत ही शानदार हुई 82.24 पर, क्लोजिंग कल 80.97 के आसपास थी और देख सकते हो कि इंट्राडे में यह 84 का हाई बना दिया, काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ लगाई। लो है वो 81.31 का है, यानी पूरे दिन में इसमें गिरावट बिल्कुल नहीं हुई। अंत में क्लोजिंग 83.58 के आसपास रही, जहाँ पे 3.22% की तेज़ी देखने को मिली। तो अब यहाँ पे जो बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, suzlon energy को देख सकते हो कि एडिशनल सर्विलांस मेजर यानी देख सकते हो कि एएसएम लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। अभी देख सकते हो इससे पहले एएसएम लिस्ट स्टेज वन में इसको रखा गया था। तो देख सकते हो कि ये जो एएसएम लिस्ट है यह एक्सचेंज के द्वारा स्थापित किया गया एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म होता है जिसके तहत खास सिक्योरिटी पर अतिरिक्त निगाह रखी जाती है। बीएसई की वेबसाइट के मुताबिक ये कदम आम निवेशकों के हितों की रक्षा के लिए उठाया जाता है। एक्सचेंज के मुताबिक निवेशकों के हित में सिक्योरिटी के कारोबार पर नज़र रखने के लिए समय-समय पर कदम उठाए जाते हैं।
और इनके लिए मैकेनिज्म है। हालांकि कई बार किसी स्टॉक में अतिरिक्त मूवमेंट देखने को मिलता है जिस पर नज़र रखने के लिए भी ये कदम उठाए जाते हैं। तो किसी स्टॉक में लगातार अगर अपर सर्किट या लोअर सर्किट लग रहा है तो भी उसको एएसएम लिस्ट में शिफ्ट किया जाता है, या फिर उसमें भारी भरकम वॉल्यूम होता है तो SEBI को लगता है कि यहाँ पे कुछ गलत हो रहा है तो आगे जाके निवेशकों को नुकसान ना हो, इसलिए उसको एएसएम लिस्ट में शिफ्ट कर दिया जाता है। लेकिन अब suzlon energy को एएसएम लिस्ट से बिल्कुल बाहर कर दिया गया। इसका मतलब ये है कि SEBI को किसी प्रकार की यहाँ पे कोई गलत ट्रेडिंग या फिर कोई उनके हिसाब से कोई गलत होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और इसीलिए इसको पूरी तरह से आप देखें तो सुजलॉन अब पाक साफ होकर निकल चुका है, एएसएम लिस्ट से बाहर हो चुका है, तो बिल्कुल आने वाले समय बेहतर करता हुआ दिखाई दे सकता है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है कि हमारे जो न्यू रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर है प्रहलाद जोशी, उन्होंने यहाँ पे अनाउंसमेंट किया कि 2030 तक भारत 500 गीगावाट की जो ग्रीन एनर्जी का लक्ष्य है उसको पूरा कर लेगा और इसके लिए बैंकों और फाइनेंशियल संस्थानों का पूरा सहयोग मिलने वाला है और इसके लिए करीब 32.45 लाख करोड़ का भारी भरकम निवेश किया जाएगा। तो यह अवसर बहुत बड़ा है सुजलॉन जैसी कंपनियों के लिए जो रिन्यूएबल सेक्टर में सक्रिय है और जो विंड एनर्जी सेक्टर की इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी और सोलर सेक्टर में भी कंपनी बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है और इसके लिए इन्होंने रिनोम एनर्जी का अधिग्रहण भी कर लिया है। तो कंपनी ईपीसी प्रोजेक्ट करती है और अब ये जो बहुत बड़ा निवेश आने वाला है 2030 तक के लिए जो 32 लाख करोड़ के ऊपर का निवेश, उसमें एक बड़ा योगदान सुजलॉन के पास भी आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की जो कंपनियों की इस समय डिमांड काफ़ी अच्छी दिखाई जा रही है और ख़ासकर जो कंपनियां सोलर पैनल, सोलर मॉड्यूल निर्माण में शामिल है उनकी मांग काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है और आने वाले 2070 तक पूरी तरह से जब नेट के जीरो कार्बन पॉलिसी में जाना है तो इस सेक्टर से संबंधित कंपनियां, चाहे वो सोलर सेक्टर से हो या फिर विंड सेक्टर से संबंधित हो, उन कंपनियों के लिए राहत के द्वार खुल चुके हैं सरकार की तरफ से और बहुत सारा निवेश आता हुआ दिखाई देगा। अब आने वाले समय देखिए कि सीमेंट, स्टील जैसे जो उद्योग है उनको भी क्लीन एनर्जी के माध्यम से अपने बिजनेस को पूरा करना होगा। उनके लिए भी जो ऊर्जा के स्रोत है वो क्लीन एनर्जी के होंगे, यानी इनकी जो डिमांड है और बढ़ेगी। अभी तक सिर्फ बिजली के उत्पादन जो होता है उसका इस्तेमाल ग्रीन एनर्जी का वो सिर्फ हमें अपनी घरों की ज़रूरतों को पूरा करने या फिर इंडस्ट्रीज़ के लिए पूरा करने में इस्तेमाल होता है। लेकिन अब जो बड़ी इंडस्ट्रीज है जैसे सीमेंट इंडस्ट्री, स्टील इंडस्ट्रीज, उनको भी क्लीन एनर्जी के माध्यम से ही अपनी ऊर्जा की ज़रूरत को पूरा करना होगा, तो खपत बढ़ जाएगी। इसके अलावा जो सबसे बड़ा एक फैसला सरकार का हुआ है ग्रीन हाइड्रोजन का, यानी एक नया फ्यूल जो बिल्कुल क्लीन होगा, जो पोल्यूशन फ्री होगा और इसको बनाया जाएगा सोलर और विंड के माध्यम से, उसको पानी में गुजारने से। तो ऐसे में अब देख लो जितनी भी ऊर्जा का निर्माण होगा उसका पूरी तरह से खपत होने के रास्ते निकाले गए हैं। और सबसे जो बड़ी बात है कि विश्व के काफ़ी देश हैं उनके साथ में हमारे पार्टनरशिप हो चुके हैं एनर्जी के लिए। आने वाले समय बहुत बड़ा निवेश के लिए ये सारे देश राजी हो चुके हैं, यहाँ पे निवेश करेंगे। ऐसे में सुजलॉन जैसी कंपनियों के लिए गोल्डन पीरियड ये शुरू हो चुका है।
तो suzlon energy का स्टॉक जो कोविड काल में एक दो रुपये के आसपास था वो 80 को पार कर चुका है और काफ़ी बेहतर कर रहा है। आने वाले समय ये अपनी पुरानी हाई को भी टच करता हुआ दिखाई दे सकता है, जो कोविड काल के समय तो एक दो रुपये के आसपास जरूर थी, लेकिन यह 2008 के पहले 400 रुपये के ऊपर हुआ करता था स्टॉक। उस समय जब ग्रीन एनर्जी सेक्टर के बारे में किसी ने कोई बातचीत नहीं छेड़ी थी, न लोगों को पता था कि विंड एनर्जी क्या होती है, उस समय अगर इसकी प्राइस 400 के आसपास थी तो अब तो एक बड़ा रिवॉल्यूशन आ सकता है और ऐसे में आने वाले समय इसकी जो प्राइस है वो बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। अब एक बार हम इसके फंडामेंटल पूरे चेक कर लेते हैं। मार्केट के अभी इस समय one lakh nine thousand five hundred fifty one crore के आसपास है, यानी एक वैल्यूबल कंपनी बन चुकी है जिसका मार्केट कैप वन लाख करोड़ से ऊपर हो चुका है। अब ये पेनी स्टॉक नहीं रहा है। करंट प्राइस की 81 के आसपास देख सकते हो, लो इसका 24.50 का तो हाई 86 का है और फिलहाल इसको प्राइस जो है वो अपने हाई प्राइस के आसपास ही है। स्टॉक का पी 119 है, ये थोड़ा सा आपको महंगा जरूर लगेगा, लेकिन इसकी जो पेयर कंपनी है उनके पी रेशियो इससे भी ज़्यादा महंगे है, कोई चिंता की बात नहीं है। बुक वैल्यू इसकी 2.91 की है और आर ओ सी इसका 24.90% है, आर ओ ई 28.80% है और इसकी फेस वैल्यू टू रुपीज़ की है। और इसका अगर हम पी जी रेशियो देखें तो 6.01 है, ई पी एस इसका 0.64 है। डेट देखें तो 150 करोड़ के आसपास है, करंट रेशियो इसका 1.75 का, क्विक रेशियो 0.99 है। और यहाँ पे इस समय देखें तो जीरो प्लेज यानी कोई भी शेयर गिरवी नहीं है प्रमोटर के। Debt to equity ratio point zero four जो काफ़ी कम है। प्रॉफिट ग्रोथ 219% है और प्रॉफिट वर्सेज थ्री ईयर अगर देखें तो 44.8% के आसपास ग्रोथ दिखाई देगा। प्राइस टू बुक वैल्यू देखें तो 27.9 है और सेल्स ग्रोथ इसका 21.2% है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे 13.3% है। यही एक चिंता की बात है कि प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी कम है, लोग इससे चिंतित रहते हैं। लेकिन अब देखिए कि प्रमोटर के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम थी, प्रमोटर ने अपने शेयर बेच बेच के कंपनी को इतने दिन जिंदा रखा है। अब एक वो समय आ चुका है, कंपनी कर्ज मुक्त हो चुकी है, गिरवी शेयर को छुड़ा लिया गया है, कंपनी के पास फंड है, तो आने वाले समय प्रमोटर जैसे पैसे कमाएंगे वो अपनी होल्डिंग बढ़ाना शुरू करेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट 862 करोड़ की है जो बहुत ही अच्छी है। एबिटाडा इसका 1070 करोड़ का है। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे सेल्स ग्रोथ देखें पिछले पाँच साल का तो 5.38% के आसपास है और ई वी एबिटाडा इसका 87.4 है। इन्वेंट्री यहाँ पे 2292 करोड़ के आसपास है। तो ये क्लियरली आप देख सकते हो कि कंपनी अब वो penny स्टॉक नहीं रही है, बल्कि फंडामेंटली मजबूत हो चुकी है। और जिस तरह से विंड एनर्जी सेक्टर के लिए अब टेंडर जारी होने लगे और एनटीपीसी का एक बड़ा टेंडर करीब 1100 मेगावाट का टेंडर कंपनी ने पा लिया है। आने वाले समय भी ऐसे ही टेंडर कंपनी पा सकती है जो हर साल सरकार लाने वाली है। तो बहुत बड़ा मौका है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर निवेश करें, आने वाले इसमें सुजलॉन आपको मालामाल कर सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़ा ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.